भारत में कोरोना संक्रमण की बेकाबू रफ्तार का कहर जारी है। देश में एक तरफ जहां कोरोना मरीजों का ग्राफ तेजी से बढ़ता जा रहा है, तो वहीं कोविड के कारण मौतों की संख्या में भी इजाफा हो रहा है। पहली बार देश में रिकॉर्ड एक लाख पिचासी हजार से अधिक नए कोरोना केस सामने आए हैं। भारत में कोरोना के एक्टिव मामले अब तेरह लाख के पार पहुंच गए हैं। बता दें कि पिछले कुछ दिनों से देश में लगातार प्रतिदिन डेढ़ लाख से अधिक कोरोना के पॉजिटिव केस सामने आ रहे हैं। वर्ल्डोमीटर के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान एक लाख पिचासी हजार से अधिक नए मामले सामने आने के बाद भारत में संक्रमितों का आंकड़ा एक करोड़ अड़तीस लाख के पार पहुंच गया है, जबकि एक हजार से अधिक मौतों के साथ कोविड से मरने वालों की कुल संख्या एक लाख बहत्तर हजार एक सौ पंद्रह तक पहुंच गई है। पिछले कुछ दिनों से लगातार पॉजिटिव मामले बढ़ने के साथ कोविड नाइन्टीन मरीजों के ठीक होने की दर में भी गिरावट दर्ज की जा रही है। तो ये लगातार आपको कोरोना को लेकर अपडेट दिखा रहे हैं किस तरीके से देश में कोरोना ने हाहाकार मचा दिया है। महज एक दिन में 24 घंटे में एक लाख पिचासी हजार मामले सामने आए हैं।